नमस्कार, स्वागत है आपका वॉइस ऑफ ट्रांसपोर्ट में। और आज हम बात करेंगे टैक्सी इंडस्ट्री की। और टैक्सी इंडस्ट्री की जो बात हम करेंगे, टैक्सी में एक ऐसे राज्य में टैक्सी के ऊपर अब जिस तरह अपने मंत्रियों के और अधिकारियों के गाड़ियों के ऊपर देखा होगा बत्तियां लगी होती हैं, अब उस तरह की बत्तियां टैक्सी के ऊपर भी लगेंगी। खबर थोड़ी इंटरेस्टिंग है, कहाँ की खबर आपको बताएंगे, वीडियो को ज़रूर देखें और शेयर, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपके पास भी आती रहे इस तरह की खबरें। खबर आ रही है मुंबई से। राज्य सरकार ने मुंबई की सड़कों पर दौड़ने वाली टैक्सियों पर लाल और हरी बत्ती लगाने का आदेश जारी किया है। इससे आने वाले दिनों में यात्रियों को टैक्सी दूर से देखने पर ही पता चल जाएगा कि टैक्सी खाली है या नहीं है। और ये यानी ये बत्तियां बताएंगी दूर से देखने पर कि टैक्सी में कोई यात्री बैठा है या टैक्सी में कोई यात्री नहीं बैठा है। टैक्सी के ऊपर लाल बत्ती का मतलब टैक्सी भरी है और हरी बत्ती का मतलब टैक्सी खाली है। टैक्सी के ऊपर लाल बत्ती का मतलब टैक्सी खा टैक्सी भरी भरी है और हरी बत्ती का मतलब टैक्सी खाली है। परिवहन आयुक्त शेखर चन्ने ने पत्रिका को बताया, पत्रिका की खबर है ये, पत्रिका को बताया कि राज्य सरकार ने टैक्सियों पर बत्ती लगाने की गाइडलाइन जारी कर दी है। आने वाले एक महीने में हम टैक्सियों के ऊपर बत्तियां लगाने का कार्य शुरू करने शुरू करेंगे और इसकी हमारी योजना है। टैक्सी यूनियन के अध्यक्ष एंटोनी लॉरेंस क्वाड्रोस बताते हैं कि कई साल पहले मोरे साहब परिवहन आयुक्त थे, उन्होंने इस योजना का खाका तैयार किया था। कुछ कारणों के चलते इस योजना पर अमल नहीं हो पाया था। क्वाड्रोस ने कहा कि यह लोगों और टैक्सी चालकों दोनों के लिए बेहतर योजना है। गौरतलब है कि मुंबई में टैक्सी चालकों और यात्रियों के बीच आए दिन कहीं जाने के लिए झगड़े होते हैं। यात्रियों की शिकायत होती है कि टैक्सी चालक नज़दीक के यात्रियों अपने यात्रियों को अपने मनमाने ढंग से ले जाते हैं। कई बार यात्रियों की भी गलती होती है। परिवहन विभाग चालकों के खिलाफ कार्रवाई करता है। इन परेशानियों से बचने के लिए यह योजना शुरू की गई है। पहले काली पीली टैक्सी के बोनट पर साधारण मीटर लगे होते थे। मीटर अप व डाउन रहते पर यात्रियों को आसानी से पता चल जाता था कि टैक्सी खाली है या भरी है। लेकिन अब टैक्सी में इलेक्ट्रॉनिक मीटर अंदर लगाए जाते हैं, इससे यात्रियों को पता नहीं चल पाता कि टैक्सी खाली है या भरी है। यात्रियों की इन्हीं परेशानियों को समझते हुए परिवहन विभाग ने टैक्सी के टॉप पर लाल बत्ती और हरी बत्ती लगाने का निर्णय लिया है। कार्डोस कहते हैं कि हम इस योजना का स्वागत करते हैं। हम सिर्फ इतना चाहते हैं कि बत्ती लगाने का खर्च 500 से ज़्यादा ना हो, जिसे चालकों पर अतिरिक्त दबाव ना पड़े। यह बड़ा मुद्दा है कि आप बेशक कोई भी योजना लेकर आते हैं, लेकिन उस योजना का भार या बोझ आ, सरकार अपने तक रखे या फिर इसके दाम इतने कम होने चाहिए कि किसी चालक को देने पे कोई दिक्कत ना हो। योजना अच्छी है, गाड़ियों का एक अलग से स्टेटस बनेगा और ये एक नई नया प्रयोग है, लेकिन इसका खर्चा सरकार के ऊपर, सरकार अपने ऊपर तक ले, ज़्यादा इसका खर्चा या पैसेंजर उसके चालकों के ऊपर नहीं होना चाहिए। हम फिर हाजिर होंगे किसी नए मुद्दे पर। जब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार।